इमली जिसका वेज्ञानिक नाम टेमेरिंड्स इंडी का एल है जो लेगियो मिनोस फैमली से सम्मंदित है लगभग पूरे भारत में इसकी खेती की जाती है इमली एक ऐसा पौदा है जिसमें मौजूद कई प्रकार के सक्रिय योगीकों के कारण इसके बहुत से मेडिसिनल फायदे होते हैं जो लेगियो मिनोस फैमली से सम्मंदित है इमली के पौदे के लगभग सभी भागों का उप्योगरा साइनिक दवाओ भोजन और कपड़े के उध्योगों में किया जाता है टैमेरिंड शब्द फार्सी शब्द टैमेर ए हिंद से लिया गया है जिसका मतलब है भारत की तारी क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इसे पहली बार किसी भारतिय ने उगाया था इमली को संस्कृत में अमली का कहते हैं जो की देश में इसकी पहले से ही मौजूद उपस्तिती को दर्शाता है 1200 और 200 इसापुर्व के बीच भारतिय ब्रह्म सहिता शास्त्रों में भी इमली के पेड़ का उल्लेक है ऐसा माना जाता है कि इमली की उत्पती मेडागासर में हुई इसकी खेती अफरीका, एशिया, औस्ट्रेलिया और अमेरिका में की जाती है दिल के लिए इमली इमली दिल की बिमारी एथोरोस क्लोरेसिस के लिए मददगार साबित हो सकती है इस बिमारी में रक्त वाही काउं की भीतरी दिवारों पर वसीय पधार्तों का जमाब हो जाता है इमली के फल के गुदे में भरपूर मातरा में पोटीशेम होता है जो हार्ट ट्रेट और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है इमली में कैरोटीन भी भरपूर मात्रा में होती है, जो खराब कॉलिस्ट्रोल के इस तर को कम करने में मदद कर सकती है प्रती रक्षा प्रणाली के लिए इमली इमली में कई पोशक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं खासकर विटामिन सी, फ्लेवोनाइट, कैरोटेंस और विटामिन बी कॉम्पलेक्स आयरन की कमी वाले एनीमिया के लिए इमली इमली के फल का पानी आयरन की कमी वाले एनीमिया में फायदे मंद हो सकता है क्योंकि इसमें विटामिन सी होता है जो शरीर में आयरन की जैव अपलबधाओं को बढ़ाने में मदद करता है कभी-कभी आयरुवेदिक डॉक्टर भी ब्लड टॉनिक के लिए इमली की सला देते हैं ब्लड टॉनिक एक सप्लिमेंट्स होते हैं जो रक्तकोशिकाओं के निर्मान को सुधारने में मदद कर सकते हैं पेट और लिवर के लिए इमली इमली का फल लैक्सिटिव के रूप में सायक हो सकता है इमली के फल से मास पीशियों को आराम मिल सकता है जो की दस्त की समस्या में सायक साबित हो सकता है इमली के बीजों में संभावित एंटी ओक्सिडेंट प्रभाव हो सकता है और यह मुक्त कणों के खिलाव काम कर सकता है यह पेट में अलसर की समस्या में मददगार साबित हो सकता है लिवर से संबंदित ज्यादा तिर समस्याए अपोप्टॉसिस के कारण होती है। अध्यानों से यह पता चलता है बहुत ज्याद शराब पीने से लिवर से विशक्ता हो जाती है। मतलब लिवर खराब होने लगता है। इमली के पत्तों में अंटी अपोप्टॉसिस और पर से विशक्ता की समस्या में मददगार साबित हो सकता है.